वहीं आप सबी को बता दूँ कि राइस्थाल में हो रहे पंचाइतिना चुनाओं को लेकर के कॉंग्रीज के प्रत्याशियों को जटका रत्तावाद नजर आ रहा है क्योंकि इसके पीछे की बड़ी वजय पूर्व ओपुमुक्यमंत्री सचेन पाइलेट और मुक्यमंत्री अशूग गहलोद के बीच में चल रही तकरार सामना दे की नजर आ रही है तो आई एक नजर डालते है कि अफिरकार इस तक्रार का इससे क्या कुछ संबंध सामने आ रहा है और किस प्रकार से कॉंग्रीज प्रत्याशियों को जटका रगता हुआ नजर आ रहा है पंचाहितीराथ चुनाव को लेकर के इस वकगि बड़ी खबर सामना इए है जिसमें सचिन पारिट और मुक्यमंत्री अशूग गहलोद के बीच में तकरार से चुनावी भूचाल आतावा नजर आ रहा है वोके मंतरी अशोक गैलोत वे सचन पाइलेट की बीच में तकरार देखने को मिल रही है और गैलोत खेमे में रहे मंतरी विधायकों की वज़े से लग सकता है प्रत्याशियों को इस बार बड़ा जटका आपसी कले से दो भागों में कॉंग्रीस बड़ती विनजरारी है और प्रत्याशियों पर इससे हार का खत्रा भी मंदरायवा है तो वहीं पाइलेट समर्थक सोचल मीडिया पर लोगों से सोच समझ करके वोट देने की अपील भी कर रहे है तो साथी साथ सचेन पाइलेट को वोट दोगे या सचेन के विरूदियों को ऐसे कई पोश्ट सोचल मीडिया के उपर देखने को मिल रहे है